साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पर। DNA की जो स्ट्रक्चर पढ़ रहे थे अपन, nucleic acid अपना टॉपिक चल रहा था, और उस DNA के अगले क्रम में अपन आज DNA की स्ट्रक्चर लेते हैं। सरल सा टॉपिक है DNA की संरचना। कल अपन ने ये देख लिया था कि DNA हो चाहे RNA हो, किन से मिलकर बनता है। तीन बेसिक चीज़ों की आवश्यकता होती है, एक पेंटोज शुगर, एक नाइट्रोजन बेस और एक फॉस्फेट ग्रुप। तीनों अपने पास हो तो तीनों को मिलाकर एक न्यूक्लियोटाइड बनाया जा सकता है। फिर तीन हो दूसरा न्यूक्लियोटाइड, फिर तीन हो तीसरा न्यूक्लियोटाइड, ऐसे कर कर एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन का फॉर्मेशन हो सकता है। ऐसी दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन, ऐसी अगर दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन ऐसे व्यवस्थित हो जाती हैं एक दूसरे के एंटी पैरेलल, तो DNA का फॉर्मेशन करती हैं। एक थ्री प्राइम है, ठीक है, तो दूसरी फाइव प्राइम है, इधर थ्री प्राइम है तो इधर फाइव प्राइम है। तीन से पाँच, पाँच से तीन, मतलब दो जब चैन एक दूसरे के एंटी पैरेलल व्यवस्थित होती हैं तो उसको अपन क्या कह सकते हैं कि ये DNA का फॉर्मेशन करती हैं। ये पूरी की पूरी चैन है और इनके बीच में क्या है, यहाँ पर एडेनिन है, थाइमिन है, ग्वानिन है, साइटोसिन है, ये डबल है, ट्रिपल बॉन्ड है, उनके साथ में क्या होते हैं, जुड़े रहते हैं। अब देखो इस DNA के स्ट्रक्चर का आपको सबको कॉमन पता है, ये बनी कैसे होगी, तीन बातें होंगी। देखो आपको अगर याद आ रहा है, ये अपन ने क्या बनाया था, पेंटोज शर्करा, इसके साथ में ये कौन, नाइट्रोजन बेस, इधर अपन ने क्या जोड़ा, फॉस्फेट, फिर इसका अगला क्रम ये फॉस्फेट, ये वापस से कौन, नाइट्रोजन बेस, किसके जुड़ा, पेंटोज शुगर के, ये वाली बॉन्डिंग यहाँ से हो गई। ऐसे करके एक न्यूक्लियोटाइड, दूसरा, दूसरा, तीसरा, चौथा, इस नाइट्रोजन बेस का इधर नाइट्रोजन बेस, ये वाली स्थिति आगे चलती चलेगी। ऐसे करके पॉलीन्यूक्लियोटाइड चैन का फॉर्मेशन होगा। अब देखो ज़्यादा नहीं है, सात आठ बिंदु हैं, वो आपको लगातार क्रम से समझ लेने हैं, फिर याद कर लेने हैं अपने हिसाब से। देखो पहला जो DNA का डबल हेलिक्स का जो मॉडल है वो दिया गया किसके द्वारा, वाटसन एंड क्रिक के द्वारा दिया गया। वाटसन एंड क्रिक के द्वारा दिया गया। कब दिया गया, उन्नीस सौ तिरपन में।
DNA के डबल हेलिकस, डबल हेलिक्स मॉडल को, और इसी को कहा गया बी DNA. अभी अपन टाइप्स भी पढ़ेंगे DNA के, ठीक है। दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट कहा गया, ये जो DNA का डबल हेलिकल मॉडल, मॉडल है ये आपके किससे बना है, पॉली न्यूक्लियोटाइड चैन से। ये पॉलीन्यूक्लियोटाइड चैन कितनी होती हैं, संख्या में दो हैं और दोनों एक दूसरे के एंटी पैरेलल व्यवस्थित हैं। मतलब एक का इधर मुंह है तो दूसरे की पूंछ है, दूसरे की पूंछ है तो इधर मुंह है, ऐसे करके एंटी पैरेलल व्यवस्थित हैं। तीन लास्ट का भाग है और पांच पहला भाग है। बताया था मैंने तीन और पांच को लिखा है, कल वाले वीडियो को देख लेना अगर आपको नहीं समझ में आ रहा था। दो एंटी पैरेलल इस प्रकार से अरेंज होती हैं कि एक का जो फाइव प्राइम है दूसरे के थ्री प्राइम के सामने होता है और दूसरे का जो फाइव प्राइम होती तो पहले के थ्री प्राइम के सामने होता है। इस प्रकार से स्थिति होती है ये, ठीक है। अब जो ये चैन बनती है, ये जो दो एंटी पैरेलल चैन है, इस चैन के बीच में, इन दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड चैन के बीच में बॉन्ड पाए जाते हैं और उन बॉन्ड का नाम है क्या, एच बॉन्ड, हाइड्रोजन बॉन्ड, जो प्यूरिन और पिरिमिडिन के मध्य बनेंगे। मतलब एडेनिन हमेशा थाइमिन से जुड़ेगा, साइटोसिन हमेशा गुआनिन से जुड़ेगा, या गुआनिन साइटोसिन से जुड़ेगा, थाइमिन एडेनिन से जुड़ेगा। चार प्रकार के बॉन्ड होंगे, पांचवी कोई व्यवस्था नहीं होगी। इन दो के बीच में डबल बॉन्ड है और इन दो के बीच में ट्रिपल बॉन्ड है। इस प्रकार का अरेंजमेंट इसके अंदर पाया जाएगा। अब ये जो DNA है वो DNA है, चौड़ाई कितनी है इसकी, चौड़ाई कितनी लेता है, कितनी चौड़ाई को कवर करता है, तो ये लेता है बीस एंगस्ट्रोम। मतलब ये जो दूरी है ना, ये वाली, ये दूरी कितनी होगी, बीस एंगस्ट्रोम होगी। एंगस्ट्रोम को आप नैनोमीटर में बदल सकते हो। अगर एंगस्ट्रोम के अंदर मैं भाग दे दूं किसका, दस का, तो ये नैनोमीटर आ जाएगा दो नैनोमीटर। मीटर में बदलना चाहो तो बीस गुणा दस की पावर माइनस दस मीटर हो जाएगा ये, ठीक है। ये वाली स्थिति आ जाएगी, ये वाली आ गई, बीस एंगस्ट्रोम आ गया चौड़ाई किसकी, इसकी है। अब देखो स्थिति ये आ रही है कि ये तो पेंटोज शुगर है, ये नाइट्रोजन बेस है, ये फॉस्फेट है, फिर ये नाइट्रोजन बेस है, ये आपके क्या है, पेंटोज शुगर है, और ये आपके फॉस्फेट है। तो आखिर में जो बीस एंगस्ट्रोम दूरी है वो कहां से कहां के बीच की है, तो बीस एंगस्ट्रोम दूरी है इस फॉस्फेट से लेकर इस फॉस्फेट के बीच की। तो फिर यहां से यहां की दूरी, मतलब नाइट्रोजनस बेस के बीच की दूरी पूछे आपको, तो आपको याद रखनी है कितनी है, वो ग्यारह एंगस्ट्रोम है। नाइट्रोजनस बेस की दूरी कितनी है? ग्यारह एंगस्ट्रॉम है। बाकी फॉस्फेट फॉस्फेट के बीच की दूरी कितनी है? बीस एंगस्ट्रॉम है। ठीक है, अब क्या करेंगे, ये जो जो मूवमेंट करेगा DNA के दोनों हेलिकल आपस में जुड़ गए, तो इन्होंने क्या कर लिया, DNA दोनों चेन आपस में जुड़ गए तो इन्होंने हेलिक्स का फॉर्मेशन किया। इस हेलिक्स की विड्थ है ना, चौड़ाई है, वो कितनी होगी? बीस एंगस्ट्रॉम होगी। अब इस हेलिक्स के अंदर क्या पाए जाएंगे? टर्न पाए जाएंगे, घुमाव पाया जाएगा। तो जो एक टर्न है ना, एक टर्न, इस एक घुमाव, एक हेलिक्स को पूरा बोल दो, एक जो राउंड पूरा हो गया, कहां से, जैसे मान लो मैंने यहां से शुरू किया और यहां तक बता रहा हूं मैं, एक हेलिक्स है, एक हेलिक्स, इसकी दूरी है कितनी? चौंतीस एंगस्ट्रॉम। एक टर्न की दूरी कितनी होगी? 34 एंगस्ट्रॉम। इसको नैनोमीटर में बदलो तो आप चौंतीस के अंदर दस का भाग दे दो, मतलब तीन पॉइंट चार नैनोमीटर, तीन पॉइंट चार एनएम किसकी दूरी है? एक हेलिक्स की दूरी है। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं। अब इस हेलिक्स के अंदर ये जो नाइट्रोजनस बेस पेयर हैं ये कितने पाए जाते हैं? तो दो एक टर्न के अंदर बेस पेयर होते हैं वो होते हैं दस। तो जो दूरी बन जाती है एक बेस पेयर के, या कैसे दो एडजस्टेंट बेस पेयर के बीच में दूरी कितनी होगी? चौंतीस को भाग दो आप दस से, कितना आ गया? तीन पॉइंट चार एंगस्ट्रॉम। क्या लिखोगे इसमें? Distance between two adjacent nitrogenous base pair, दो नाइट्रोजनस बेस पेयर के बीच की दूरी कितनी होगी? तीन पॉइंट चार एंगस्ट्रॉम। ठीक है, ये वाली स्थिति होगी तीन पॉइंट चार एंगस्ट्रॉम इसके बीच की दूरी, मतलब इतनी दूरी को बताऊं ना मैं, ये वाली दूरी तो कितनी है? तीन पॉइंट चार एंगस्ट्रॉम है। अब इसके अंदर आपने देखा, यहां पर आपने देखा कि जो ए टी जी सी, मतलब ये ए क्या है? प्यूरिन है, किसके साथ जुड़ा हुआ है? पिरिमिडिन के साथ। ये प्यूरिन है, किसके साथ जुड़ा हुआ है? पिरिमिडिन के साथ। उसके बाद में यहां पर ये प्यूरिन है, किसके साथ जुड़ा हुआ है? पिरिमिडिन के साथ। ये प्यूरिन है, किसके साथ जुड़ा हुआ है? पिरिमिडिन के पास। मतलब प्यूरिन और पिरिमिडिन आपस में बराबर है संख्या में। यही चार गोप का रूल था जो अपन ने कल देख लिया था। अब अगर मैं इसको ऐसा डालूं, इस पे एक पर्टिकुलर एक्सिस डालूं ना मैं ऐसे, इसके ऊपर एक एक्सिस डाली जाए, इस प्रकार से पर्टिकुलर एक्सिस डाली जाए, तो आप देखते हो कि एक बीच में खांच बन जाती है। मतलब यहां पर आपको ऐसा नजर आ रहा है कि देखो यहां पर एक पर्टिकुलर खांच बन गई, यहां पर यह खांच बन गई। तो जो बीच में एक्सिस डाली जाती है उसके ऊपर जो खांच बन जाती है उसको बोलते हैं दो प्रकार की, एक तो क्या बोलेंगे मेजर ग्रोव, और एक क्या है, माइनर ग्रोव। मतलब DNA के ऊपर मेजर ग्रोव और माइनर ग्रोव पाई जाती हैं। जब बीचों बीच इसकी क्या ली जाती है, एक्सिस ली जाती है, तब मेजर ग्रोव और माइनर ग्रोव का फॉर्मेशन होता है। आप एक बार अपने घर में जो सीढ़ी है, सीढ़ी है ना, उसको एक बार इमेजिन करो। तो अपन जब मान लो सीढ़ी को अपर अपने मान लो ऊपर खड़े हैं छत पे और फिर सीढ़ी ऐसे सीधे है, तो आप देखोगे ना तो सीढ़ी के अंदर सारे पाए हैं ना आपको एक दूसरे के ऊपर नजर आएंगे, आपको केवल ऊपर वाला पाया दिखेगा, ठीक है, बाकी सब ऐसा लग रहा है जैसे एक दूसरे के ऊपर है। ऐसी स्थिति इसकी DNA की नजर आती है। आपको तो डायग्राम ऐसा लग रहा है तो जैसे अलग अलग नजर आ रहा है, लेकिन यहां से देखोगे ना तो सब जैसे एक दूसरे के ऊपर है। अब इस ऊपर वाली कंडीशन के अंदर ये बात आती है कि एक तो ये वाली जगह, ये वाली जगह, ठीक है, और एक ये बीच का स्थान, इसमें वास्तव में पाए तो क्या है, जो बीच में पाए बने होते हैं ना सीढ़ी पे, सीढ़ी पे पाए तो क्या है और जो डंडे हैं वो क्या है। तो डंडे पे तो क्या होता है और पाए में क्या होता है, इसको ऐसा समझो आप कि जो डंडे हैं ना दोनों, उन डंडे के ऊपर DNA की बैकबोन है। बैकबोन का मतलब क्या हुआ, उस डंडे का ही मतलब है कि क्या, फॉस्फेट और पेंटोज शुगर। डंडे का मतलब है उस डंडे का, ये मान लो सीढ़ी को इस प्रकार से बनाए अपन, ये इस प्रकार से सीढ़ी बन गई, ऐसा इसको DNA को देखें, ये सीढ़ी है और ये पाए बन गए। तो सीढ़ी का मतलब है, इस सीढ़ी का, सीढ़ी का मतलब है, मतलब पूछे कि DNA की बैकबोन का मतलब क्या है, तो बैकबोन का मतलब आपको याद रखना है फॉस्फेट प्लस क्या, पेंटोज शुगर। फॉस्फेट और पेंटोज शुगर मिलकर DNA की बैकबोन का फॉर्मेशन करते हैं, इसकी रीढ़ की हड्डी का निर्माण करते हैं। जबकि जो बीच का भाग है ना, बीच का भाग बैकबोन के अलावा बीच में जो दोनों बैकबोन, ये बैकबोन और ये बैकबोन, दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन की बैकबोन किसके द्वारा जुड़ी रहती हैं, तो द्वारा के अंदर आ जाएगा कौन यहां पर, नाइट्रोजनस बेस। और नाइट्रोजनस बेस किसके द्वारा जुड़े रहते हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड के द्वारा। क्लियर बात है। ये कुल मिलाकर 8-10 पॉइंट हैं जो आपको समझा देंगे कि DNA की स्ट्रक्चर वास्तव में कैसी होती है, किस प्रकार की इसकी स्ट्रक्चर होती है। अब ये जो DNA का मॉडल है वो वाटसन क्रिक ने खोजा था 1953 के अंदर, और इस 53 में खोजने के बाद इसको नोबेल प्राइज भी मिला गया था। तो अब इसके अलावा भी कुछ DNA की फॉर्म पाई जाती हैं, जैसे ए DNA होता है, जेड DNA होता है, उसको अभी अपन देखते हैं। फॉर्म ऑफ DNA, DNA की फॉर्म में देखो, ये जो बी DNA है ये तो DNA दिया ही था किसने, वाटसन क्रिक ने, तो इसके बारे में तो आपको सारी बातें पता ही हैं। उसके बेसिस पे देखो इन तीन का अपन वर्णन करते हैं। पहला, अगर इनकी कोइलिंग देखी जाए तो किस प्रकार की कोइलिंग होती है, इसमें मतलब घुमाव कैसा होता है, तो इसका आपको पता ही है, राइट हैंडेड कोइलिंग है। इसमें भी क्या राइट, इसको लेफ्ट।
जे DNA के अंदर लेफ्ट हैंडेड कोइलिंग पाई जाती है, जबकि इन दोनों में क्या है, राइट हैंडेड कोइलिंग है। ठीक है, दो नंबर पहला पॉइंट। दो नंबर क्या कहते हैं इसका, अगर अपन बात करें डायमीटर, इसका कितना था याद है सबको, बीस एंगस्ट्रॉम, इसका रखो छब्बीस और इसका कितना अठारह एंगस्ट्रॉम। ठीक है, छब्बीस एंगस्ट्रॉम, बीस एंगस्ट्रॉम और कितना अठारह एंगस्ट्रॉम। क्लियर है। अगर पिच की बात करें, पिच की, तो इसका पता ही है आपको चौंतीस एंगस्ट्रॉम, इसका थोड़ा क्या है ज्यादा है पैंतालीस एंगस्ट्रॉम, और इसका क्या है अट्ठाईस पॉइंट छह एंगस्ट्रॉम। एंगस्ट्रॉम में लिख रहा हूं मैं, ठीक है। ये उसका जो चौड़ाई है और ये एक पर्टिकुलर टर्न की बात है, एक टर्न चौंतीस जो पूरा था ना, एक हेलिक्स पूरा बन रहा था, उसकी दूरी थी चौंतीस एंगस्ट्रॉम, यहाँ पर अट्ठाईस पॉइंट छह और यहाँ पर पैंतालीस। अब इस पिच के अंदर, पिच के अंदर बेस पेयर कितने हैं, बेस पेयर पर टर्न या पर पिच के अंदर बेस पेयर कितने थे, यहां पर सबको पता है दस, यहां पर याद रखना ग्यारह, यहां बढ़ा दो बारह। हेलिक्स जो ट्विस्ट होता है तो कितने डिग्री का एंगल बनाता है वो याद रखना यहां पर। इस वाले के अंदर छत्तीस डिग्री, इसमें तैंतीस डिग्री और इसके अंदर साठ डिग्री। ठीक है, छठे नंबर पर ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, इसमें जो ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड है वो कैसे जुड़ते हैं, एंटी। इसमें कैसे जुड़ते हैं, एंटी बॉन्ड बनता है। इसमें एंटी बनेगा अगर क्या है पिरिमिडिन, और सिन बनेगा अगर क्या है प्यूरिन। थोड़ा सा बता दूं देखो आपको, ये क्या है पेंटोज शुगर, और पेंटोज शुगर के साथ में ये कोई जैसे मान लो नाइट्रोजनस बेस बनाया अपन, ये स्ट्रक्चर बनाई मैंने, और ये वाली स्ट्रक्चर बनाई, ठीक है। ये किसकी है, एक पिरिमिडिन है, पिरिमिडिन में कौन सा? साइटोसिन। अब देखो इस स्ट्रक्चर को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि ये जो है ना, ये पेंटोज शुगर, ये तो इधर जा रहा है, इधर है इसकी साइड तो सी एच टू ओ एच, और ये जो है ना ये वाले, ये वाले जा रहे हैं इधर, एन एच टू ओ इधर जुड़ा हुआ है, इसको तो बोलेंगे एंटी। अगर ये ऐसा होगा, अगर ऐसे स्ट्रक्चर हो, ये एन एच टू तो यहीं रह जाएगा, ये वाले ऐसे स्ट्रक्चर हो, इसको क्या बोलेंगे? सिन पोजीशन है ये। ऐसे पिरिमिडिन प्यूरिन के लिए, मान लो प्यूरिन की स्ट्रक्चर होती, ये वाला ऐसे स्ट्रक्चर है, तो ये एक तो ऐसे जुड़ सकता था, ऐसे एक वाली पोजीशन कैसे आती समझ लो बस आप, मैं आप इसको ऐसा जोड़ सकते थे, ये वाला, तो इसको तो देख रहा है कि ये, ये तो उधर जा रहा है और ये इधर आ रहा है, इसमें ये भी इधर आ रहा है, ये भी स्ट्रक्चर इधर है, तो इसको तो क्या बोलेंगे? सिन कंडीशन, इसको क्या बोलेंगे? एंटी। ये क्या है? सिन है, और अगर ये इधर जुड़ता तो क्या होता? एंटी। तो इससे बात याद रख लो, क्या याद रखो कि ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड है ए DNA के अंदर एंटी जुड़ेगा, कोई समस्या वाली बात नहीं है, इसमें भी एंटी जुड़ेगा, कोई भी दिक्कत नहीं याद रखने के लिए। परंतु आपको याद रखना है कि यहां पर अगर पिरिमिडिन जुड़ेगा तो एंटी जुड़ जाएगा, लेकिन प्यूरी जुड़ेगा ना तो वो सिन कंडीशन के अंदर जुड़ेगा, वो एंटी नहीं होगा। ठीक है, ये वाली आ गई एंटी। उसके बाद में सात नंबर पर देखो आपके मेजर ग्रोव, दो प्रकार की ग्रोव होती हैं, मेजर और माइनर ग्रोव। इसके अंदर जो मेजर ग्रोव है वो है नैरो एंड डीप, इसमें है क्या? वाइड एंड डीप, और इसके अंदर तो मान लो है नहीं, फ्लैट टाइप है, एकदम चपटी है इसमें तो। फिर माइनर ग्रोव, इसके अंदर वाइड एंड सेलो, इसके अंदर नैरो एंड डीप, और इसमें भी क्या है? नैरो एंड डीप। ठीक है, ये वाली स्ट्रक्चर आ गई। अब नौ नंबर पे क्या याद रखोगे? आप याद रखोगे कि कहाँ कब कब बनी है स्ट्रक्चर, कब कब मतलब बनती कब है स्ट्रक्चर। इसमें क्या याद रखोगे आप? बी DNA है नॉर्मल कंडीशन में मिलती है ये, जब आपके जो एक तरीके से क्या हो गया हाई साल्ट कंडीशन है, मतलब साल्ट की मात्रा ज़्यादा हो गई, तब ये कंडीशन बन जाती है जेड DNA. और अगर क्या है डिहाइड्रेशन हो गया तब आपका है ये बी DNA है वो इसमें थोड़ा कन्वर्ट हो जाता है, ये वाली कंडीशन, मतलब फाउंडेड, फाउंड कब होगी ये मिलती हैं। इतने सारे इसमें पॉइंट याद रख लेना, ज़्यादा कुछ लंबा चौड़ा याद रखने की जरूरत नहीं है। ये वाला हो गया, ये वाला हो गया, ये हो गया, ठीक है। और एक पॉइंट यहाँ पर अगर और मानो तो जो बेस पेयर है ना, बेस पेयर के बीच में डिस्टेंस कितनी है, तो यहाँ पर चौंतीस को दस से भाग देते हैं, भी किया था आपने तीन पॉइंट चार एंगस्ट्रॉम, यहाँ पर छब्बीस में भाग दोगे तो ये कुछ दो पॉइंट छः कुछ कुछ आएगी, मतलब इसमें इसमें भाग दोगे इसमें, और इधर आप किस में दोगे सैंतीस एंगस्ट्रॉम, इसमें भाग लगेगा इसका, तो सैंतीस एंगस्ट्रॉम आ जाएगा, तीन पॉइंट चार, सैंतीस नहीं तीन पॉइंट सात एंगस्ट्रॉम, तीन पॉइंट चार एंगस्ट्रॉम और दो पॉइंट छः एंगस्ट्रॉम। इस प्रकार से फॉर्म है और DNA है, आप इसको टाइप ऑफ DNA भी बोल सकते हैं, फॉर्म ऑफ DNA बोल सकते हैं। ऐसे करके DNA की स्ट्रक्चर और फॉर्म ऑफ DNA का टॉपिक अपने ले लिया। एक छोटा सा RNA का बच्चा है, उसको अभी करते हुए अपन इस यूनिट को समाप्ति की ओर ले जाते हैं, समाप्त करते हैं, फिर संडे को टेस्ट लिया जाएगा। धन्यवाद, शुभ रात्रि।